Hi guys, welcome to our YouTube channel The Real Investment. आज हम बात करने वाले हैं Shriram transport finance stock के बारे में। इस स्टॉक का बिजनेस और इसके टारगेट प्राइसेस जो निकल कर आ रहे हैं, जिसके चलते इन्वेस्टर्स को क्या कुछ यहाँ पर रेटिंग्स देनी चाहिए इस स्टॉक को लेकर, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो कर लेते हैं हम स्टार्ट। सबसे पहले Shriram Transport Finance इस स्टॉक का आज का परफॉर्मेंस आपके सामने रखना चाहूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉक के अंदर दो से ढाई परसेंटेज तक की गिरावट यहाँ पर हमें देखने मिल रही है। अब ये जो Shriram Transport Finance इस स्टॉक के अंदर इसके हायर टारगेट प्राइसेस होने के बावजूद भी इसके अंदर जो गिरावट हमें देखने को मिल रही है, ये इसके सीज़न वाइज डिपेंड करता है, क्योंकि अभी जो रेनी सीजन चल रहा है उसके चलते इसका impact Shriram transport finance इस स्टॉक के ऊपर पड़ते हुए हमें देखने मिल रहा है। और ये जो स्टॉक के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट हमें देखने को मिल रहा है, ये और भी हमें एक से दो महीने तक का देखने को मिल सकता है। और स्टॉक के अंदर जो इसके टारगेट प्राइस निकल कर आ रहे हैं वो अचीव करने को स्टॉक को और भी ज़्यादा समय यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा। जहाँ तक कि इसके टारगेट प्राइजेस 1485 तक के निकल कर आ रहे हैं, इन्हें अचीव करने के लिए स्टॉक को दो से ढाई महीने तक का टाइम पीरियड यहाँ पर लग जाएगा और तब तक स्टॉक के अंदर करेक्शन लगातार हमें देखने को मिल सकता है। तो स्टॉक के अंदर अभी इन्वेस्टमेंट करना या फिर इसके और भी नीचे के लेवल्स जो हमें देखने को मिलेंगे 1100 के नीचे के लेवल्स पर स्टॉक आपको बाइंग करने के लिए आसानी से मिल जाएगा। उतने स्टॉक के अंदर गिरावट आपको देखने को मिल जाएगी, क्योंकि अगर आप पाँच सिक्स मंथ का परफॉर्मेंस देखेंगे तो स्टॉक का ये जो अभी यहाँ पर रिसेशन का मोड चलते हुए हमें देखने को मिल रहा है, ये स्टॉक का रिसेशन का मोड इस लेवल तक का हमें टच करते हुए देखने को मिलेगा इन टू मंथ्स के दौरान। यहाँ पर अप डाउन सिचुएशन बरकरार रहेगी, लेकिन इस लेवल को स्टॉक जरूर टच करते हुए हमें देखने को मिलेगा, जिसके चलते आपको अच्छा खासा बाइंग का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा। तो अभी 1218 के लेवल पे बाय करने की बजाय आप इसके और भी नीचे के लेवल्स पे इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं। अब जैसे कि इस स्टॉक को लेकर यहाँ पर Shriram Transport Finance को लेकर जो टारगेट प्राइसेस निकल कर आ रहे हैं, जो 1400 और 1500 तक के निकल कर आ रहे हैं, और स्टॉक का जो अभी रिसेंट अगर देखा जाए तो ट्रेडिंग वैल्यू 1218 की निकल कर आ रही है। और ये टाइम पीरियड यहाँ पर आप देख सकते हैं दिया जा चुका है, जो कि फोर मंथ तक का बताया जा रहा है कि स्टॉक को 1500 के लेवल्स को टच करने के लिए फोर मंथ तक का यहाँ पर टाइम पीरियड लगेगा। लेकिन फोर मंथ के जगह यहाँ पर दो से ढाई महीने तक का टाइम पीरियड यहाँ पर लग सकता है स्टॉक के अंदर, क्योंकि सितंबर महीने तक यहाँ पर स्टॉक के अंदर फिर से अच्छा खासा यहाँ पर ट्रेंड आपको देखने को मिल जाएगा और डेफिनेटली स्टॉक ये टारगेट प्राइसेस भी अचीव करते हुए आपको देखने मिलेगा। अब यहाँ पर नेक्स्ट लेवल पर जो टू डेज पहले का अगर देखेंगे तो Shriram Transport Finance को एक्सिस सिक्योरिटीज़ की तरफ से इसके जो टारगेट प्राइसेस है 1380 के निकल कर आए थे और यहाँ पर टाइम पीरियड गिवन दिया गया है स्टॉक के टारगेट प्राइस अचीव करने के लिए फोर वीक्स तक का। लेकिन इसके टारगेट प्राइसेस यहाँ पर अगर देखेंगे तो 1380 के यहाँ पर बहुत ही रेयर चांसेस देखने को मिल रहे हैं कि स्टॉक यहाँ पर इस टारगेट प्राइसेस का अचीव करेगा, क्योंकि इसके नीचे के लेवल ज़्यादा लगते हुए हमें देखने को मिल सकते हैं।
और Shriram transport finance stock का जो बिजनेस है वो अभी फ़िलहाल सीजन वाइज थोड़ा सा इम्पैक्ट पड़ते हुए देखने मिल रहा है। अदरवाइज Shriram transport finance stock के अंदर कोई भी कमी नहीं है। फंडामेंटल भी हमने देखा था कि Shriram transport finance stock के अंदर क्या कुछ खास बातें हमें देखने को मिलती है। सो ये कुछ बातें थी Shriram transport finance stock को लेकर, जहां पर आपको कोई भी गलती नहीं करनी है, जिसके चलते आप इसके अंदर से बाइंग कर कर फिर से इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर कर अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट कमा सकते हैं, क्योंकि दो से ढाई महीनों के बीच में स्टॉक यहाँ पर अपर लेवल पर फिर से ट्रेंड करते हुए हमें देखने को मिलेगा। तो सही मौका देखकर स्टॉक के अंदर गिरावट हो रही है, इसका आपको फ़ायदा उठाना चाहिए और इसे एक अपॉर्चुनिटी तरह लेना चाहिए और इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए लोअर लेवल पर, ताकि स्टॉक जब अपर लेवल्स लगाएगा तो आपसे आपका ज़्यादा से ज़्यादा इसके अंदर प्रॉफिट हो सके। So I hope so Shriram transport finance stock के रिलेटेड आप सारी बातें समझ चुके होंगे। फिर भी अगर कोई डाउट हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपको बता दूंगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना, मेरे चैनल पर नहीं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना। So thank you so much.